नमस्कार दोस्तों, बृहस्पतिवार को एक नया सेगमेंट लेके आऊँगी। ऐसी ऐसा ही एक अनाउंसमेंट मैंने किया था। फाँद ये एक एक उपन्यास उपन्यास में पढ़ रही थी बंगाली में, तो उसमें मैंने ये अनाउंस किया था कि बृहस्पतिवार को मैं एक नया सेगमेंट लेके आऊँगी, लेकिन अभी तक नहीं पता कि इस सेगमेंट का नाम क्या देने वाली हूँ मैं, क्योंकि इस सेगमेंट में मैं सही में बोलूँ, ये सेगमेंट पूर्णतः मैं ये सेगमेंट मैं, मैं अपने माँ के लिए डेडिकेटेड किया है। माँ और माँ के माँ के जैसे हर वो मातृस्थानीय जो भी हैं, जो माँ हैं, ये पूरे विश्व के माँ को ये अर्पित मैं कर रही हूँ, क्योंकि मुझे मतलब हर लड़की शायद जानती है कि वो और कुछ हो या ना हो, वो अपनी माँ की ही अक्ष हो, होती हैं। तो उन, उन माँ की ही छाया छाया उनमें दिखाई पड़ती है, वो अपनी माँ को ही देखती हैं और उनसे ही सीखती हैं। माँ जैसे बाल बांधती हैं, हम वैसे ही नकल करते हैं जाने अनजाने में। माँ जैसे आ, बात करती हैं, हंसती है, तो ठीक हम लोग जाने अनजाने में वही चीज़ नकल करते हैं। तो जब ये शुरू शुरू मतलब ये चैनल जब आ, मैं रिवाइव करने की सोची, तो फिर जैसे मेरे पिताजी बोले कि ठीक है कोई बात नहीं, हम अपन आ, मैं कुछ लिख लिखा हूँ, तुम पढ़ सकते हो। तो माँ बोली कि ठीक है चलो मैं भी देती हूँ तुम्हें एक स्टोरी, ऐसा स्टोरी जो अपने ज़िंदगी से हम ज़िंदगी से हम सुने हैं। तो ये जो स्टोरी है, इस स्टोरी का जो मतलब वर्डिंग्स है, ये माँ के अपने हाथों से लिखा हुआ है ये स्टोरी, ये नैरेशन। तो I would love to translate in Hindi, Hindi में करके मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रही हूँ, लेकिन डर रही हूँ कितना वो माँ माँ के लिखावट में, लिखाई में जो एक स्नेह है, जो ममत्व है, वो कितनी दूर तक मैं आप लोगों के साथ शेयर कर पाऊँगी मुझे नहीं पता, लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रही हूँ। तो चलते हैं। इस कहानी का नाम है छोट्टो मानुष, मतलब Nanhe Insaan. इसकी इस स्टोरी की लेखिका है Bani Patra. तो चलिए शुरू करते हैं। आज से पैंसठ साल पहले की बात है। टैं करके रोने की आवाज़ आ रही थी। तो वो सुन के कुछ आ, कुछ औरतें दौड़ के आया और दौड़ के आई और बोलने लगी अरे फिर से लड़की हुई रे। तो जो दादी थी वो आई और आके वो जो टैं टैं करके रो रही थी ना उसको अपने गोदी में उठा ली और बोली आहा देखो देखो पूरे शरीर में ये लड़की ये बच्ची रा बच्ची के राख लग गई है। चलो तो उन्होंने गर्म पानी से अच्छे से अपने जो पोती हैं उनको बहुत ही प्यार से उनको साफ़ की और साफ़ करके अपनी गोदी में उठा ली। तो टैं ये आवाज़ होने से पहले जब वो धरती पे आई नहीं थी, उससे पहले की बात है। जो दादाजी हैं, दादी जी हैं और सास, ससुर, विधवा दो, ननद और ननद और जो हस पति के जो भाई हो, भाई हैं और उनकी वाइफ सबको लेके उनके, उन सब के जो संतान, संतति हैं, इन सबको लेके एक बहुत विशाल सा संसार है। उस संसार में टैटा की जो माँ है, वो बड़ी बहू होके आई थी। और बड़ी बहू है तो खूब सारा काम का दायित्व भी थी। तो इतना ही ज़्यादा काम का बोझ या दायित्व जो भी बोलूँ, ऐसा था कि वो अपने खुद की जो संतान है, उनके प्रति भी वो समय नहीं दे पाती थी। वो अगर थोड़ा सा भी माँ से लाड का आशा आशा करती तो बड़ी बहू है भाई, संसार के प्रति दायित्व है, कठोर कठोर परिश्रम करना पड़ता है। तो वो और किसको अपना गुस्सा दिखाए? गुस्सा भी नहीं, और किसके ऊपर वो कठोर हो जाए? वो कठोर हो जाता था, हो जाती थी अपने बच्चों के ऊपर ही। ऐसे ही चलता था, ऐसे ही बहुत कठिन परिश्रम करते हुए संसार को आगे, संसार के हर दाय और दायित्व को पालते हुए वो आगे बढ़ रही थी, टैटा की माँ। ऐसे ही महात्मा तीन महीने जाने के बाद एक दिन इन टैटा की माँ को, टैटा की जो दादी हैं वो कहने लगी, अरे तुम्हारे तो तीनों, तीन तीन बच्चियाँ हो गई हैं तो बोझ बढ़ते ही जा रही है, तुम यहाँ पर मत रहो, ठीक है, तुम यहाँ से जाओ, आ, लेकिन मैं तुम्हारी जो पहली लड़की है ना, मैं उसको अपने पास रख लेती हूँ, वो यहाँ पर आ, पल आ, पलेगी, बड़ी होगी। लेकिन इसी बात के साथ टैटा का, टैटा की जो गाँव की जो गाँव की जो कहानी है, गाँव की जो ज़िंदगी है, वो वहाँ पर ही ख़त्म हो गई। तो टैटा जन्म लेने के बाद ही जन्म ली टैटा जन्म जो ली थी, वो गाँव की मुखिया के मुखिया के घर ली थी। बहुत बड़ा ज़मींदार है, बहुत बड़ा पैसा है, लेकिन होने से क्या होता है? टाटा के जो दादाजी हैं ना, उनके उनको धन संपत्ति के ऊपर कोई मोह माया नहीं था। वो संसार छोड़ के देश विदेश घूमते रहते थे सत्संग के लिए। सही मायने में साधु के खोज में वो ढूंढ, वो साधु ढूंढते हैं, थे, ढूंढते रहते थे। एक बार गाँव के एक ऐसे ही जब वो ढूंढ रहे थे तो ऐसे ही एक बार क्या हुआ, गाँव का एक कोई एक पड़ोसी थी, पड़ोसी था, उनसे वो, उनके साथ वो शहर में आए। और शहर में आके उन्होंने क्या नोटिस की, उन, उनको ये पता चला कि गाँव में जो फसल, जो संपद है, जो जो खेती बाड़ी से जो भी फसल उगते हैं, जो व्यर्थ होता है, नष्ट हो जाता है, वही चीज़ बहुत ही ज़्यादा मोल में, मोल भाव में बिकता है शहर में। उन्होंने देखा उस समय आज टैटा की जन्म हुई थी आज से पैंसठ साल पहले, तो उनके दादाजी तो और भी पुराने होंगे। तो ये जो बात है, ये वो समय की बात है जब हमारे देश में अंग्रेज़ों का राज चलता था। तो उन्होंने देखा कि भाई गाँव का जो संपद है वो नष्ट हो रहा है और शहर में लोगों को मिल नहीं रहा है, तो एक बाज़ार होना चाहिए जहाँ पर गाँव के लोग सारे कुछ लेके आएँगे और शहर के लोग वहाँ से अपना अपना जो भी ज़रूरत की चीज़ें हैं उनको मिल पाए, और वो भी न्याय्य मूल्य मूल्य में, ताकि शहर के लोग भी उपभोग करें, अपना इस्तेमाल करें और गाँव के लोग भी वंचित ना हों। ये था उनका सोच। तो जैसा सोच वैसा ही वो करना करना चाहे, लेकिन अंग्रेज़ों का राज था, है ना, तो उनको लड़ाई करना पड़ा, खूब लड़ाई करना पड़ा। उनके साथ तब और दो एक साथी संगी थे जिनकी सहायता से उन्होंने कमर कस ली कि भाई एक बाज़ार होगा तो बाज़ार होगा। तो उनका तो उन्होंने पत्तन कर दी, उनका तो वो वो बाज़ार तो उन्होंने लगा दिया, लेकिन मन ही मन है तो निर्मोह बना दिया, उनका नाम ही रहा सिर्फ उसमें। फिर उन्होंने उनके संगी साथियों के पास वो देखे, बाहर देखे, उन्होंने तो बना दिया, उन्होंने तो एक नया शुरुआत कर दी। फिर वो चल पड़े देश देश विदेशों में, फिर से वही खोज, साधु चाहिए भाई साधु। तो वो तो चले गए ढूँढने, लेकिन घर के मुख, घर के बड़, बड़े बेटे के होने के कारण टैटा के टैटा का जो पिताजी हैं वो शहर में आए और और शहर में आके वो पिताजी के, अपने पिताजी का वही नाम को फिर से वो रिवाइव करने की, पुनरुज्जीवित करने की जी तोड़ कोशिश करने लगे। और इसी कोशिश के साथ साथ वो जो बड़े, जो इतना बड़ा जो एक आ, संसार है, उसका पूरा का पूरा भार वो अपने कंधों में ले ली। वो लड़ाई करते रहे ताकि वो अपने पिताजी का नाम को रोशन कर पाए। तो ऐसे ही जीत और कोशिश से धीरे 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 वो उस संस्था को आगे बढ़ाते रहे और जो भी पैसा कमाते वो अपने गाँव में वो भेज देते। पहले ही बोला गया था कि ये जो वंश था ये बहुत ही पैसा वाला था, लेकिन अभी सुन के ये पता चल रहा है पैसा वाला मतलब बिना परिश्रम के पैसा नहीं था, वहाँ पर परिश्रम करके पैसा कमाना पड़ता था। तो और वो भी न्याय के पद से वो लोग कमा के वो बड़े हुए थे। इसीलिए ये जो टैटा के जो दादाजी हैं ना, दादाजी को सारे लोग गाँव के मुखिया बनाए थे। उनकी जो बोध, विचार और और सूक्ष्म जो बुद्धि थे, बुद्धि बुद्धि के कारण। तो और एक चीज़ बताऊँ, गाँव के उस समय एक गाँव बोले तो हर एक इंसान कैसे ना कैसे एक दूसरे से रिलेटेड होते थे। तो ऐसा ही एक एक चचेरे ऐसे ही एक भाई थे वो टैटा के दादाजी के, जो एक दिन टैटा की माँ को बोली कि बहू चलो मैं तुम्हें शहर छोड़ के आता हूँ, तुम अपनी बड़ी बेटी को यहाँ पर ही छोड़ जाओ, बाकी दो लड़कियों को लेके तुम चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें शहर छोड़ के आता हूँ। तो इसी के साथ टैटा टैटा भी चल पड़ी अपने माँ की गोदी में, शहर के रास्ते में, माँ के साथ, अपने चचेरे दाद दादाजी के साथ और उसकी एक छोटी सी नन्ही सी दीदी थी उसके साथ। उस समय अभी के तरह हर कोई जगह पे बस, ट्राम, ट्रक, रिक्शो या ऑटो नहीं चलता था। तो उनको शहर में आना है तो बहुत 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 दूर चल के जाना होता था। सिर्फ चल के ही नहीं जाना होता था, पता है कैसा था कि तब उनको आ, नदी नदी को आ, नदी को पार करके फिर स्टेशन आना पड़ता था, फिर ट्रेन में चढ़ के फिर जाके आपको शहर पहुंचना पड़ता था। और नदी में नाव नहीं होता था। बंगाली में यहाँ पर जो लिखा है शालती शालती is a kind of मतलब भगोने के शेप की तरह होता है, लेकिन फैला हुआ होता है एक स्ट्रक्चर जो आप नाव मतलब नाव का जो पर्पस है वैसे ही it will help ये सहायता करता करता है नदी को पार करने में। तो वैसे ही जो शालती है उसमें माझी टैटा माँ की गोदी में तो टैटा और टैटा की माँ और टैटा की माँ के ठीक बगल में एक नन्ही सी उसकी जो दीदी है वो और उसकी जो दादाजी हैं, जो चचेरे दादाजी हैं। तो ये पाँच जने उस शालती में बैठ के, बैठ गए और फिर वो शालती के सहारे वो लोग नाव को पार करने लगे। अब भाई नदी जो है वो बहुत बड़ा है, गंगा जी हैं तो इतने बड़े नदी को पार करते हुए, क्रॉस करते हुए वो जब आ रहे थे तो ठंड था भाई। तो अगर ठंड है तो जो दादाजी हैं, चचेरे दादाजी, उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपना जो शॉल था ना, वो शॉल वो दे दी और कहने लगे कि बहू बच्ची को ओढ़ दो अच्छे से, नहीं तो इसको ठंड लग जाएगी। तो जहाँ तक वो शॉल दिया तो टैटा का क्या कहना भाई, उसका तो एकदम चांदी ही चांदी होगी। पहले तो माँ की गर्मी, माँ की गोदी गोदी की गर्मी, ऊपर से दादाजी की शॉल, वो तो एकदम मस्त होके सुंदर से सो गई। और अच्छे से कोजी कोजीली वो सोने के बाद वो क्या अपनी नन्हे नन्हे आँखों से पिटिर पिटिर करके देखने लगी। और देखती क्या है, उसके ही बगल में ना एक नन्ही ही सी दीदी बैठी है जो उसको भी ना पिटिर पिटिर करके देख रही है। तो ऐसे ही माँ की गोदी में दीदी दीदी के बगल में टैं टैं पिटिर पिटिर करते हुए घूरती रही अपनी दीदी को, छोटी सी नन्ही सी दीदी को। और ऐसे ही धीरे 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 वो लोग अपना रास्ता रास्ता पार करते रहे। आप पूछ सकते हो कि भाई इतना ठंड क्यों है? क्योंकि ये था कार्तिक और अग्रहायण जो महीना होता है ना, जब बंगाल में बहुत भयंकर सा ठंड पड़ता है, उस समय की बात है। तो धीरे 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 वो पाँच जने शहर पहुँचे। और शहर पहुँचने के बाद वो लोग कहाँ आ पहुँचे? वो लोग आ पहुँचे वही जगह पे जहाँ पर टेंटा का जो पिताजी है ना, वो जहाँ पर उनके उनके लिए एक घर, मकान किराए पे लिए थे। मकान नहीं बोलेंगे हम, घर किराए पे लिए थे। तो वो जगह कौन सा था? हम यहाँ पर उसको बोलेंगे शांति नीर। क्यों शांति नीर? क्यों? क्योंकि वो शमशान के बगल में था। हर कोई अपना शांति वहाँ पर ही प्राप्त करता है। तो उस घर, उस उस मकान में ना टेंटा की तरह ही, टेंटा के परिवार की तरह ही और एक परिवार रहता था। और उस परिवार में भी टेंटा की ही उम्र की एक छोटी सी गुड़िया थी, पता है? तो अब हमेशा तो टेंटा को टेंटा बोल के कोई नहीं बुलाएगा तो उसको भी नाम देना है। तो भाग्य ने अपना एक अलग ही मिजाज से उन दोनों बच्चियों का नामकरण किया। जहाँ तक उस बच्ची का नाम हुआ राजरानी तो टेंटा के नाम भाग्य में आया शून्य, और वो इस महाकाल के शून्यता के साथ जुड़ गया। पता नहीं आगे क्या होगा, लेकिन वो तो जुड़ गई। इसके कुछ दिन बाद उस उस मकान में टेंटा की माँ रहना नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि शव का जो जब दाह होता था ना, शव दाह के समय में बहुत ही ज़्यादा राख और उनके बाल ये सारी चीज़ें उड़ के आता, आते थे। तो टेंटा की माँ को बहुत चिंता होती थी अपने नन्हों, नन्ही नन्ही जो गुड़िए हैं उनके लिए, लाडो के लिए। तो इसीलिए उन्होंने टेंटा के पिताजी से बोला कि भाई तुम ना एक काम करो, आ, आ, दूसरा मकान देखो मेरे बच्चों के लिए, क्योंकि तब तो ऐसे इलेक्ट्रिक चूल्हे नहीं थी, इलेक्ट्रिक क्रिमेशन मशीन नहीं थे। तो तब टेंटा के पिताजी फिर से घर ढूँढने लगे भाई। ढूंढते ढूंढते उनके जो बाज़ार था जहाँ पर वो मार्केट उन्होंने जहाँ पर वो काम करने जाते थे, वहाँ वहाँ से बहुत दूर एक उनको मकान, लेकिन वहाँ से आने जाने का सही वाला आवाजाही का।
साधन नहीं था। तो इसीलिए फिर से घर ढूँढने लग गए टेंटा के पिताजी कुछ दिनों बाद। तो फिर से फिर से टेंटा अपने माँ की गोदी में रवाना हो गई नए घर के तरफ़। उनको मिला थोड़ा आसपास। तो अब की बार जब वो लोग शहर में टेंटा जब चलने लगी, वो तो थी माँ की गोदी में, लेकिन टेंटा की जो नन्ही दीदी थी ना, वो पहले माँ की बगल में बैठी थी नाव में। लेकिन अभी वो कहाँ बैठी है बोलो तो? अभी वो बैठी है अपने पिताजी के कंधों में। क्यों? क्योंकि वो टेंटा से बड़ी है ना तो उसके जगह तो ऊँची होगी। तो इसीलिए उसने क्या किया टेंटा को वैसे ही लगा, दीदी बड़ी है तो देखो वो पिताजी के कंधे में बैठ गई है। और ऐसे ही दोनों बहनें एक पिताजी के कंधे में और एक माँ की गोदी में जाओ के नए अपने घर पे आ गए। वो भी किराए के ही मकान था। तो टेंटे तो ऐसे ही साल भर चला। साल भर बाद शिफ्ट हो गए और जहाँ वो लोग शिफ्ट होके आ गए, वो वो कैसा था? जैसे सुरों के सा, जो सात सुर होते हैं ना, सप्त सुर, और वो सप्त सुर सुर विभिन्न कॉम्पोजिशन में, विभिन्न राग में जैसे वर्तमान हो सकते हैं, ठीक उन लोगों को वैसे ही एक जगह मिला जहाँ पर सातों परिवार में एक परिवार होके वो लोग, उन लोगों को एक जगह मिला। और वहाँ पर बहुत सारे विभिन्न रंगों के, विभिन्न सुरों के इंसानों के साथ मिलजुल के हमारा जो टेंटा है ना, वो बड़ी होने लगी। तो दोस्तों, कहानी तो यहाँ तक ही है। इसके बाद आगे वाला आगे वाला जो भाग है, ये माँ के लिखने से जैसे ही आएगी, मैं मैं आप लोगों को प्रॉमिस करती हूँ कि मैं तुरंत आप लोगों के पास वो शेयर करूँगी। मैं कोशिश की जिस ममत्व को मैं इस कहानी के बंगाली वर्जन में, बांग्ला वर्जन में जब मैंने पढ़ा, मुझे जो ममत्व महसूस हुआ, मैं वही इसमें डालने की कोशिश की। तो आशा करूँगी कि वो प्रयास आप लोगों को अच्छा लगे। तो तब फिर मिलेंगे। कल शुक्रवार है, ये शायद पब्लिश करते करते शुक्रवार ही हो जाएगी, लेकिन फिर भी कल शुक्रवार है, लाइफ ऑफ मास्टर्स इस सेगमेंट के लिए फिर से हम आपको आपके साथ मिलेंगे। शायद कल भी आ, थोड़ा देर हो जाएगी, पता नहीं, लेकिन हाँ शुक्रवार को ही हम पब्लिश करने की कोशिश करेंगे। तो लाइफ ऑफ मास्टर्स। तो तब तक के लिए आशा करती हूँ कि आप लोग Shamayita r Rupkotha ra इस चैनल के साथ रहेंगे, कहानी सुनेंगे। और हाँ, अगर किसी को लगता है कि उनके पास कोई स्टोरी है जो स्टोरी वो शेयर करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं मेरे साथ, और मैं ज़रूर पढ़ूँगी। अपने अपने जितना छोटा सा जो क्षमता है उसमें ही मैं आप लोगों के कहानी को मैं पढ़ना चाहूँगी। तो आज यहाँ तक ही, तो फिर मिलते हैं, टाटा।